सो हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope सभी बढ़िया होंगे। तो आज मैं आपको जो वैकेंसी का अपडेट बताने वाला हूँ भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो की अपडेट है। तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को अंत तक पूरा देखें और मैं आपको यहाँ पे जो है ये भी बताऊंगा कि आपको कैसे अप्लाई करना होगा। सारा कुछ प्रोसेस मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। कोई भी स्टेप को मिस मत करना ताकि आपको यहाँ पे समझ में आए अच्छी तरीका से, ठीक है, और फॉर्म भी आप भर पाएँ। तो आपसे छोटी सी एक रिक्वेस्ट है कि यार देखो, मैं आपको हर वीडियो में बताता हूँ कि देखो वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाकर के आपको वहाँ पे अपनी Educational Qualification को डाल देना है भाई, ठीक है। अब जब आप Educational Qualification वहाँ पे डाल दोगे तो मैं वहाँ पे पता चलता रहता है कि आपकी क्या क्वालिफिकेशन है। तो कमेंट करके बता देना, पाँच सेकंड का काम है। आज मैं आपको जो अपडेट बताने वाला हूँ, जिंदल स्टील कंपनी की तरफ से लेटेस्ट वैकेंसी निकाली गई है। जिंदल स्टील की एक सब्सिडरी कंपनी है जो कि आपको यहाँ पे जिंदल थर्मल पावर कंपनी देखने को आपको मिलेगी और इसी के रिगार्डिंग न्यू notification जो है जारी किया गया है। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे पद देखने को मिलेंगे, जैसे कि आप देख ही पा रहे होंगे यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर हो गया, ठीक है, की अकाउंट मैनेजर हो गया, जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग हो गया। तो ये काफ़ी सारे पोस्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे। यहाँ पे मैं आपको बता दूं 1580 से ज़्यादा प्लस यहाँ पे जो आपके पद हैं वो देखने को आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, ठीक है। और इसके लिए यहाँ पे अगर आपने मान लीजिए ITI कर रखा है तो भी इसके लिए एलिजिबल है, आपने यहाँ पे डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं, आपने यहाँ पे डिग्री कर रखी है जैसे कि बी बीटेक कर रखा है तो भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं। और इसके लिए जो फॉर्म भर पाएंगे वो ओनली अगर आप फ्रेशर कैंडिडेट हैं तो भी आप इसके लिए फॉर्म भर पाएंगे। अगर आपके पास किसी भी टाइप का कोई एक्सपीरियंस है तो भी आप इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि अगर आपने टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया जरूर से कर लीजिए, वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको ऐसे ही गवर्नमेंट और प्राइवेट जॉब से अपडेट रिलेटेड आपको जो वीडियो है वो आपको देखने को मिल जाए। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ इसकी जो बेसिक डिटेल्स है उसके बारे में और इसका जो अप्लाई का प्रोसेस है उसके बारे में। सो गाइस, सबसे पहले देखो मैं आपको इसकी जो बेसिक डिटेल्स है उसके बारे में आपको बता देता हूँ ताकि आप आराम से समझ पाएँ और प्रोसेस जो अप्लाई का है वो भी आप यहाँ पे समझ पाएँ सारी डिटेल्स। तो जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, Jindal steel latest job recruitment 2024 apply online for ITI diploma graduation candidate, जिसके लिए जो notification है वो यहाँ पे रिलीज कर दिया गया है, उसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, जो आपको मैं बताने वाला हूँ, जिंदल स्टील की जो सब्सिडरी कंपनी है Jindal steel thermal power company है, इसी के रिगार्डिंग नया notification जारी यहाँ पे किया गया है। यहाँ पर जो पद आपको देखने को मिलेंगे 1580 यहाँ पे पद जो है वो देखने को मिलेंगे। इसके लिए जो फ्रेशर कैंडिडेट हैं वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। सभी प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा कैसे कैसे अप्लाई करना होगा, इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी बताऊंगा। लेकिन उससे पहले आपको यहाँ पे शॉर्ट इन्फॉर्मेशन की मदद से जो है यहाँ पे सारी जानकारी बताई गई है कि आपको कैसे अप्लाई करना होगा, कंपनी में कौन-कौन से पद निकले हैं, इसमें Educational Qualification क्या होगी, एज लिमिट क्या होगी, Selection Process क्या होगा, तो ये सभी जानकारी आपको यहाँ पे बता रखी है। अब जैसे कि हम बात करें इसके कुछ और बेसिक डिटेल्स के बारे में, तो आप देख पाएंगे यहाँ पे नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, अप्लाई मोड हो गया, Selection Process हो गया, लास्ट डेट हो गया फॉर्म भरने की, और इसकी Educational Qualification, ठीक है। तो ये सभी जानकारी आपको देखने को यहाँ पे मिल जाती हैं। बात कर लेते हैं यहाँ पे Jindal Steel की तरफ से जो पोस्ट निकल कर आ रही है, यानी पद नेम निकल कर आ रहे हैं, वो आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे प्रोजेक्ट मैनेजर, ठीक है, डाटा एंट्री ऑपरेटर, ट्रेनिंग और यहाँ पे की अकाउंट मैनेजर, और भी यहाँ पे पद यहाँ पे देखने को मिलेंगे जो मैं आपको आगे बताऊंगा। एंड यहाँ पे मोड ऑफ एप्लीकेशन की हम बात करें तो आप जैसे कि देख ही पा रहे होंगे यहाँ पे जो भी कैंडिडेट आवेदन करेंगे, चाहे वो मेल कैंडिडेट हो या फिर वो फीमेल कैंडिडेट हो, ठीक है, वो यहाँ पे ऑनलाइन के माध्यम से आवेदन करेंगे, जो कि जिसका लिंक जो है मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा सबसे ऊपर, ठीक है, जा करके चेकआउट भी यहाँ पे कर लीजिएगा। एज लिमिट की हम बात करें तो आप एज लिमिट यहाँ पे देख पाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मिनिमम जो एज रहेगी वो 18 वर्ष आपको देखने को मिलेगी और मैक्सिमम जो एज रहेगी वो यहाँ पे 28 वर्ष आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगी। एंड इसमें जो एप्लीकेशन फीस का जो प्रोसेस है आप देख सकते हैं, जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए कोई चार्ज नहीं है, एससी एसटी और फीमेल कैंडिडेट के लिए भी आप देख सकते हैं कोई चार्ज यहाँ पे नहीं रहने वाला है। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है जिन लोगों ने ITI, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन कर रखा है, ठीक है भाई, तो बहुत ही बढ़िया मौका है आप लोगों के लिए नौकरी के लिए। इसमें ज़रूर से फॉर्म भरिएगा। और इसमें जो Educational Qualification है उसके बारे में आपको बता देता हूँ। तो आपने मैंने जो आना आपको शुरुआती में बताया था कि अगर आपने ITI भी कर रखा है, डिप्लोमा, ग्रेजुएशन या फिर आपने बी बीटेक भी कर रखा है, ठीक है, तो भी आप इसके लिए जो फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। और कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट करके पूछ लेना, कमेंट में मैं आपको रिप्लाई दे दूंगा। और कमेंट में अपनी योग्यता को डालना बिल्कुल भी मत भूलना। एंड यहाँ पे आप देखेंगे important dates of Jindal Steel 2024। And इसमें जो एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ है वो डेट ये है, जिसकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट है वो आपको देख सकते हैं यहाँ पे 5/6/2024 इसकी लास्ट डेट आपको देखने को मिल जाएगी। बात कर लेते हैं इसमें salary के बारे में, तो salary भी आपको देखने को मिलेगी, जो कि अप्रॉक्सीमेटली salary जो होगी वो उन्नीस हज़ार रुपये से लेकर और अड़सठ हज़ार रुपये प्रति माह मिलेगी। लेकिन ये ऐसी salary हर किसी कैंडिडेट के लिए नहीं है, जिनके पास अच्छी क्वालिफिकेशन और अच्छा एक्सपीरियंस होगा उनके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है salary के लिए। बात करेंगे इसमें Selection Process के बारे में, तो Selection Process आप देख सकते हैं यहाँ पे पर्सनल इंटरव्यू हो गया, documents verification, CBT test, computer based test हो गया और यहाँ पे मेडिकल फिटनेस टेस्ट हो गया। तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे इनके थ्रू आपको जो सिलेक्शन होगा वो आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। इसमें जब आप फॉर्म भरेंगे तो आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होंगे यहाँ पे आपको बताया गया है, जैसे कि टेंथ ट्वेल्थ डिप्लोमा का marksheet certificate, Aadhaar card, mobile number, email ID, passport size photo और यहाँ पे रिज्यूम वगैरह, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे अपलोड यहाँ पे करना होगा। बात कर लेते हैं इसमें how to apply की, कैसे आपको अप्लाई करना है। चलिए आपको जो इसका अप्लाई का प्रोसेस है मैं आपको यहाँ पे ए टू जेड बता देता हूँ कैसे आपको अप्लाई करना होगा। तो गाइस देखो, सबसे पहले आपको ऑनलाइन आवेदन करने के लिए गूगल पर आ जाना है, ठीक है। अब गूगल पर आओगे, गूगल पर आने के बाद यहाँ पे देखिएगा सर्च बार का ऑप्शन, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे जो है आपको टाइप करना होगा ऑनलाइन जॉब तक, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ ऑनलाइन जॉब तक। एंड जैसे ही मैंने यहाँ पे सर्च किया, सर्च करने के बाद आपको सबसे पहली वाली जो टैब देखने को मिल रही है W W W dot online job Tak dot online, ठीक है ना। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। और यहाँ पे आपको सबसे पहली जो टैब देखने को मिल रही है जिंदल स्टील लेटेस्ट जॉब, ठीक है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको जो मैंने बताई थी बेसिक डिटेल्स, वो बेसिक डिटेल्स आपको यहाँ पे भी देखने को मिलेंगी, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। तो आपको क्या करना है, आवेदन करने के लिए सबसे नीचे आना है और नीचे आओगे तो यहाँ पे आपको काफ़ी सारे लिंक देखने को मिलेंगे, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे Apply Online लिंक है ना। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन का जो बटन दे रखा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं जिंदल इंडिया थर्मल पावर का जो ऑफिशियली कैरियर पेज है, यहाँ पे फॉर्म भरने के लिए आपको पूछ रहा है। तो भाई यहाँ पे आपको फॉर्म अप्लाई करना होगा, यानी फॉर्म सबमिट आपको करना होगा। तो सबसे पहले तो क्या करना है आपको, देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना नेम देना है। आपका जो भी नेम हो उस नेम को आप यहाँ पे दे दीजिएगा। उसके बाद जो भी आपकी ईमेल आईडी है उस ईमेल आईडी को आप यहाँ पे देना होगा आपको, जो भी आप ईमेल आईडी यूज़ कर रहे हो अपना, ठीक है, ईमेल आईडी बंद नहीं होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ पे देखिए आपका टेलीफोन नंबर है, तो टेलीफोन नंबर आप यहाँ पे दे दीजिएगा, जो भी आपका टेलीफोन नंबर हो, ठीक है ना, तो उसको आप यहाँ पे दे सकते हैं। एंड मैं आपको यहाँ पे डेमो करके दिखा रहा हूँ, ठीक है ना। और इसका जो एजुकेशनल बैकग्राउंड है वो आपको यहाँ पे भरना होगा, जो भी आपने डिग्री या डिप्लोमा कर रखा है। अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो डिप्लोमा आपने जो है कौन से ईयर में कर रखा है, और यहाँ पे जो है आपकी जो ईयर ऑफ पासिंग थी वो कौन सी थी, ठीक है, उसको आप यहाँ पे डालोगे। और यहाँ पे आपको जो भी परसेंटेज मार्क्स वगैरह हैं उस परसेंटेज मार्क्स वगैरह के आधार पे आप यहाँ पे दे सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से जो आप यहाँ पे डिटेल्स दे सकते हो। और यहाँ पे देखिए आपको कैटेगरी ऑफ एप्लीकेशन, अब जिस भी कैटेगरी के लिए आप भरोगे यानी पोस्ट के लिए आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे देखिए प्रोजेक्ट मैनेजर है, पावर प्रोजेक्ट प्रोफेशनल है, की अकाउंट मैनेजर है, मार्केटिंग प्रोफेशनल है, टेली मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव है, डाटा एंट्री ऑपरेटर है, ट्रेनिंग है। तो ये काफ़ी सारे पद आपको देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। जो भी पद यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे उसकी टेक्निकल बैकग्राउंड को आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपका जो भी एक्सपीरियंस हो, नंबर ऑफ एक्सपीरियंस को आपको यहाँ पे देना है। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो यहाँ पे क्या करना है, आपको एन ए लिख देना, ठीक है, एन ए।
और एन ए लिखने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ पे उसके बाद आपको जो फर्स्ट जॉब पोजीशन दे रखी है उस जॉब पोजीशन के लिए आपको यहाँ पे डाल देना है। जैसे कि आप डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए पोस्ट अप्लाई कर रहे हैं तो इसके लिए आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। सेम टू सेम यहाँ पे थर्ड जो पोजीशन दे रखी है ऐसे ही यहाँ पे डाल दीजिएगा। लैंग्वेज नाउ आपकी कौन कौन सी आपको लैंग्वेज आती है, तो मुझे यहाँ पे हिंदी आती है, ठीक है, और यहाँ पे जो है इंग्लिश भी आती है, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे जो भी लैंग्वेज आती होंगी उस लैंग्वेज के लिए आप यहाँ पे जो है दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए जो है मुझे इंग्लिश आती है तो मैं यहाँ पे इंग्लिश को यहाँ पे सेलेक्ट कर दूंगा, और आपको जो भी आती हो मराठी वगैरह आती हो उसको भी आप यहाँ पे सेलेक्ट कर दीजिएगा। जो भी आपको लैंग्वेज आती हो उसे सेलेक्ट यहाँ पे कर देना। एंड उसके बाद सैलरी, एक्सपेक्टेड सैलरी क्या आपकी रहने वाली है, तो यहाँ पे एक एक्सपेक्टेड सैलरी दे दीजिएगा, ठीक है। जो भी आपकी एक्सपेक्टेड सैलरी हो उसको आप यहाँ पे दे दीजिएगा। एंड यहाँ पे करंटली सिटी आपकी कौन सी है, न्यू दिल्ली, गुड़गांव या फिर आप नोएडा, ठीक है, उसको आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बारे में ब्यौरा देना चाहते हैं तो आप इसके बारे में यहाँ पे डिटेल्स दे सकते हैं। एंड उसके बाद यहाँ पे रिज्यूम का ऑप्शन देखेगा तो भाई यहाँ पे रिज्यूम को अपलोड कर देना है। रिज्यूम को अपलोड कैसे करना है, मोबाइल के थ्रू भी आप कर सकते हो और यहाँ पे जो है आप अपने लैपटॉप या फिर पीसी वगैरह द्वारा भी कर सकते हैं। उसके बाद जब आपका सारी डिटेल्स भर जाएंगी और यहाँ पे आपको जो सबमिट का बटन दे रखा है इस पर आपको फाइनली क्लिक कर देना है, ठीक है ना। तो आपका जो फॉर्म है वो सबमिटेड सक्सेसफुली भर जाएगा और जो भी रेस्पॉन्स आएगा वो आपको मेल आईडी के थ्रू आएगा, ठीक है। मेल आईडी को चेक करते रहना, मेल आईडी के थ्रू यहाँ पे आपको अपडेट मिल जाएगा। जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में नई वैकेंसी के साथ।